नमश्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल और एक्जाम गाइड ग्रूपर दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए साइंस के दोसों तीन वन लाइनर्स का कॉश्चन साइट पेपर लेकर आये हूँ लास्ट येर जो भी आपके एक्जाम हुए है चाहें SSC हैं, बैंक हैं, UPSC हैं, रेलवे, चाहें वो NTPC का या ग्रूपडी का एक्जाम हो, पुलिस कॉंस्टेबल या कोई भी सरकारी एक्जाम, उन सभी एक्जाम में जो भी साइंस के कॉश्चन्स पूशे गए थे, मैं उस से दो सकते हैं, तो वीडियो को skip नहीं करिएगा, लास्ट तक वीडियो देखेगा, सारे कॉश्चन्स आपका अच्छा रिविजन कराने के लिए परफेक्ट पैकेज है, चले शुरू करते हैं वीडियो, सबसे पहला कॉश्चन ये रहा स्कीन पर, वायू मेंडल में किस ग हडियों से बना है, तो मानों का चहरा 14 हडियों से मिलकर बना है, समुदरी घोडा किसका उधारन है, तो समुदरी घोडा मतस्य वर्ग का उधारन है, खाना ना चिपकने वाले वर्तनों पर किसकी पतली परत होती है, तो टैफलोन की परत होती है, यहां पर सही कर लिजेगा टैफलोन की परत होती है खाना ना चिपकने वाले जो नॉन स्टिक फ्राइंग पैन होते हैं उस पर टैफलोन की परत होती है लोह आयस्क की सबसे उत्तम किस्म कौन सी होती है तो मैंगनेटाइड लोहा जो होता है हमेटाइड, मैंगनेटाइड यह सब लोहे के आयस्क हैं तो केवल 59% भाग को हम प्रत्वी से चंद्रमा के देख पाते हैं दूद खटा होता है उसमें क्या उपस्थित होता है जिससे दूद खटा हो जाता है तो लैक्टिक अमल दूद में उपस्थित होता है जिसके कारण दूद खटा हो जाता है रॉकेट में प्रयुक्त इधन क्या क कहा जाता है, सीमेंट का जमना कैसी क्रिया है, तो सीमेंट का जमना उस्मा छेपी क्रिया का उधारण है, नेक्ट कॉशन देखते हैं, पानी जब जमकर बर्फ बन जाता है, तो उसका आयतन कैसा हो जाता है, तो पानी जब जमकर जब बर्फ बन जाता है, तो उसका आयतन बढ जाता है इसी कारण पानी के जमने से बर्ब बनने से थंड़े प्रदीशों में ठंड के मौसम में जो है बर्ब जमने से पानी की पलाइन फट जाती है या कांच की बोतल भी टूड जाती है यह भी पोलियो जो है वायरस के कारण फैलता है अगले कॉशन पर चलते हैं सिल्वर पर काला धबा किसके कारण उत्पन होता है तो सल्फाइड के कारण सिल्वर पर काली कलर का धबा उत्पन हो जाता है प्रत्वी के ध्रोग की और जाने पर वस्तू का भार कैसा होता है तो प्रत्व बर्फ क्या है तो ठोस कारवन डई अक्साइड सुस्क बर्फ का उधारण है दूपते सूरज का लाल रंग क्यों प्रतीत होता है तो प्रकीरण के कारण दूपते हुए सूरज में लाल रंग दिखाई देता है यांतरिक उर्जा से विद्धुत उर्जा में परिवर्तन करने वाला यंत्र है कांच क्या है तो कांच एक अती शीतित द्रव है स्वेत फासपुरस को किस में डुबा के रखते हैं तो स्वेत फासपुरस को पानी में या जल में डुबा के रखते हैं कौन सा कांच लेंस के लिए प्रियोग किया जाता है तो लेंस वगेरा बनाने में या ब रिखिस्तान में म्रग मरची का बनने का कारण क्या है तो प्रकास का पूर्ण आंत्रिक परावर्तन रिखिस्तान में म्रग मरची का बनने का कारण है पैंडलम की घड़ी किस रितू में अक्सर तेजी से चलती है तो सीत रितू में पैंडलम घड़ी जो है तेजी से चलती है और ग्रीस मेरितू में पेंडलम घडी सुस्थ हो जाती है। मॉटर कार में साइड मिरर की रूप में किस दर्पण का प्रियोग करते हैं तो मॉटर कार में साइड मिरर की रूप में उत्तल दर्पण का प्रियोग किया जाता है। रंगीन टेलिविजन में किन तीन रंगों का प्रयोग होता है तो जो प्रात्मिक रंग होते हैं लाल हरा और नीला रंगीन टेलिविजन में प्रात्मिक रंग का ही प्रयोग किया जाता है मानो शरीर में लाल रख्ट कोशिकाओं का निर्माण कहां पर होता है तो बॉन मेरो अस्थी मज्जा में मानो शरीर में लाल रख्ट कोशिकाओं का निर्माण होता है सफेद रख्तकणिकाओं का मुख्यकार क्या है तो शरीर को रोग प्रतिरोदक शमता प्रदान करना रोग प्रतिरोदक शमता धारन कराना शरीर के लिए सफेद रख्तकणिकाओं का मुख्यकार है सेरेब्रम किस से सम्मदित है तो मस्तिस्क से सम्मदित है सेरेब्रम मानशरी की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुर्य योजन मतलब अगर एक पर खराब हो जा तो दुबारा अच्छी हो सके पुर्य योजन तो किन कोशिकाओं में सबसे कम पुर्य योजन की शमता होती है तो मस्तिस की कोशियाओं में सबसे कम पुनर योजन की शक्ती होती है हमारी छोड़ी हुई सांस में हवा में कारवन डियाकसाइट की मात्रा लगबग लगबग कितनी होती है तो जो हम हवा छोड़ते हैं सांस में उसमें कारवन नियाकसाइड 4% लगबग लगबग होती है क्रैब शक्र में किसका संसलेशन होता है तो क्रैब शक्र में पाइरुविक अमल का संसलेशन होता है नेफ्रोन किसे सम्मंदित है तो नेफ्रोन जो है ये किडिनी से सम्मंदित है माफ करेगा हर्दे नहीं किडिनी से सम्मंदित है राइट आंसर हो जाएगा नेफ्रोन गुर्दे की कार्यात्म की काई कहलाती है नेफ्रोन किडिनी से सम्मंदित है यहाँ पर हर्दे नहीं होग किडिनी होगा थोड़ा सा यहां सही कर लीजेगा गुर्दे की कार्यात्मग एकाई नेफरॉन कहलाती है गर भाशे में सिशू की विकास की जानकारी है तो किसका प्रयूग करते हैं तो अल्ट्रा साउंड का प्रयूग करते हैं गर भाशे में सिशू के विकास की जानकारी है अगर दोस्तों आपको किसी भी कॉशन में कोई भी डाउट होता है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर सज़ेस्ट करें नेक्स कॉशन देखते हैं क्या पुशा गया है तो इस्त्रियों की नस्बंदी को क्या कहते हैं तो ट्यूबेट टॉमी कहते हैं इस त्रियों की नस्बंदी को, मानुशरीर की किस ग्रंथी को मास्टर ग्रंथी कहते हैं, तो मानुशरीर में जो प्यूश ग्रंथी होती है, उसको मास्टर ग्रंथी कहते हैं, मानुशरीर की सबसे छोटी ग्रंथी कौन सी है, तो मानुशरी दूरी के काई है, खगोल ये दूरी के काई है, मानव आंख में आइरिस का काम क्या है, तो पुतली के आकार को नियंतित करती है आइरिस, चूहे के विसका रासाइनिक नाम क्या है, तो चूहे के मारने वाले विसका रासाइनिक नाम है, जिंक फॉसफाइड, अमल वर्षा में किसकी अधिकता होती है तो सल्फियूरिक अमल की अधिकता होती है अमल वर्षा में एथलीट फुट नामक बीमारी किसके कारण होती है तो फंगस के संक्रमन के कारण एथलीट फुट नामक बीमारी होती है डॉक्टरों द्वारा प्रियोग में लाए जाने वाला स्थेटोस्कोप के सिद्दान पर काम करता है तो जो डॉक्टर हुर्दै की गती चेक करने के लिए अपने कान में लगा के उपकरण को यूज करते हैं वो कहलाता है स्थेटोस्कोप उसको परावरतन के प्रभाव का परावरतन के सिद्दान का काम करते हुए इस ठैटो स्कोप जो है काम करता है पनामा रोग किसे सम्मंदित है तो केले में होने वाला रोग है पनामा कोशिकाओं के अंदर सूचना का प्रवा किसके द्वारा होता है तो राइबोजोम के द्वारा कोशिकाओं के अंदर सूचनाओं का प्रसार होता है वेल मचली किस वर्ग में आती है तो वेल मचली इस्तंदारी होती है इस्तंधारी जो जब baby bond करते हैं तो वो अंडे नहीं direct baby देते हैं तो वो इस्तंधारी कहलाते हैं और जो अंडे देते हैं तो वो इस्तंधारी नहीं कहलाते हैं जैसे example के तोर पर अगर अंडे देने की बात कहें तो जैसे मुर्गी इस्तंधारी नहीं क्योंकि अंडे देती ह और चुहे की बात करें वहीं, तो चुहे छोड़े-छोड़े बेबी उत्पन करता है, तो चुहा जो इस्तंधार ही हो जाएगा, ठीक है, next question दिखते है, DNA किस में पाय जाता है, तो माइटो कॉंट्रिया में DNA पाय जाएगा, नाइट्री करण जीवानू कौन होते हैं, तो पर पूटीन का निर्मार, जड़ों में लेगविनेशी पौधे जो है, फलीदार पौधे जो है, करते हैं, next question देखते है, cytokinesis में किसका बिभाजन होता है, तो कोशिका द्रव का बिभाजन होता है, cytokinesis में कोशिका द्रव का, तो तेजना के समय कौन सा हार्मोन अधिक मात्र में उत्सरजद होता है, तो एड्रिनलीस जो है, या एड्रिनल हार्मोन जो है, आपका उतेजना के समय बहुत तेज गती से निकलता है, भारत में सबसे अधिक यूकेलिप्टिस ब्रक्ष कहां पाय जाते हैं, तो नील गरी की जो पहाणिया हैं, भारत में सबसे अधिक कारण क्या है, तो उसमें लेक्टिक अम्र के कारण दूद को कुछ देर खुले में रखने पर दूद खटा हो जाता है, तरल पदार्तों से होकर ना गुजर सकने वाली भुकम की लहर, कौन सी लहर कहलाती है, तो ऐस लहर कहलाती है, नेक्ट कॉशन देखतें क्या पूशा धान का खेरा किसकी कमी के कारण होता है तो धान का खेरा जो है जस्ते की कमी के कारण होता है करनाल बंट किस फसल से संबंदित रोग है तो करनाल बंट गेहू से संबंदित रोग है गेहू की फसल में होता है यह रोग दुग्द ज्वर किसकी कमी से होता है तो दुग्द काम क्या है तो रक्त का थक्का जमाना शरीर में विटामिन की का काम है सीवी रमन को किस विशिष्ट अध्यन के लिए नोबल पुरुसकार प्रादान किया गया तो प्रकास के प्रक्रिणन के लिए सीवी रमन को नोबल पुरुसकार मिला था किस विटामिन में कोबाल्ट होता है तो vitamin B12 जिसका नाम है sinocobalmin इसमें cobalt होता है प्रकासिय सजावट तथा विज्ञापन के लिए विसरजन नलिकाओं में प्रियुक्त होने वाली gas कौन सी है तो neon gas का प्रियुक करते हैं कौन सा हार्मोन लडो उडो हार्मोन कहलाता है तो adrenalin हार्मोन लडो और उडो हार्मोन कहलाता है next question देखते हैं क्या पुश्य गया है उर्जा सूरी की उर्जा कैसे उत्पन होती है तो नाभी की सलियन से सूरी की उर्जा उत्पन होती है पीलिया रोग किस अंग को प्रभावित करता है तो पीलिया रोग जो है शरीर में लीवर को प्रभावित करता है मनुष्ट के शरीर में कुल बजन में खनिजों का अंस कितना प्रदीशत होता है तो मनुष्ट का जो कुल बॉड़ी बेट होता है उसमें 4 percent खनिज होते हैं खनिज में जैसे phosphorous, खनिज की कैडिगरी में आएगा रकास का रंग निर्धारित कैसे होता है तो तरंग दयर्ध के द्वारा परकास का रंग निर्धारित होता है लाइकेन किंदो वर्ग के पौधों से मिलकर बनता है तो कवक और सेवाल से मिलकल लाइकन बनता है जो प्रकृती में वातावरन में प्रदूशड़ का संसूचक होते हैं तोचा का रंग किसके कारण होता है तो मेलानीन के कारण तोचा का रंग निर्धारित होता है खाद पदार्थों के प्रड़क्षड हितू कौन सा रसाइन प्रियोग किया जाता है तो बैरोमीटर की रीडिंग में अचानक गिरावट आने से मौसम में किसका संकित मिलता है तो बैरोमीटर की रीडिंग में अचानक गिरावट आ गई तो मौसम तूफानी होने वाला है य प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है तो आईसोप्रीन का बहुलक है प्राकृतिक रबर रेफ्रिजरेटर में फ्रीजर को सबसे उपर रखने का कारण के है तो सम्महन की धारा इस्थापित कर अंदर को पूरी भाग को ठंडा रखना अब इसका अगर मैं आपको बताओ तो सबसे उपर रहता है अगर रेफ्रिजरेटर में बर्फ जमाने वाला कॉलम तो क्या ठंड गर्ब में शिशु के लिंक की पहचान की जाती है प्रत्वी से ग्रहों की भुईस्थर कक्षा की उचाई कितनी होती है तो 36,000 km प्रत्वी की सता से उपर उपगर स्थापित किया जाते हैं अगले कौशन पे चलते हैं पीलिया रोग किसकी अधिकता के कारण होता है तो बिली स्वेट प्रकास को प्रिजम से गुजरने पर प्रिजम के आधार की और कौन सा रंग मिलेगा तो प्रिजम के आधार की और बैगनी रंग मिलेगा बिटमिन B1 की कमी से कौन सा रोग होता है तो बैरी बैरी रोग बिटमिन B1 की कमी से होता है सिंदूर का रासाइनिक नाम क् carbonate baking soda का रासानिक नाम है, vitamin कौन सा है, जिसका नाम tocopherol है, तो vitamin E का रासानिक नाम है tocopherol, अगली question पर चलते हैं, परितंदर का ecosystem में उर्जा का इस्तिरोत क्या है, तो सौर उर्जा परितंदर का ecosystem में उर्जा का स्तिरोत है, प्रकास sensation वास्वसन दोनों के लिए आवश्चक क्या है, तो cytokrim, प्रकास sensation वास्वसन दोनों के लिए ही आवश्चक है, क्रेब शक्र कहा संपन होता है, तो mitochondria में क्रेब शक्र संपन होता है, पाइरोमीटर से क्या मापते हैं तो उच्छ तापमान पायरो मीटर से मापा जाता है एक्यूपंक्शर क्या है तो सुयों के माध्यम से उप्चार की एक विधी है एक्यूपंक्शर तापमान के घटने से वायू में ध्वनी का वेग क्या होगा तो तापमान के घटने से वायू में ध्वनी का वेग घटता है मानो के किस कशे रुकी पर खोपडी का संपूर भार निर्भर होता है तो एटलस मानो के किस कशे रुकी पर खोपडी का संपूर भार इस्तेत होता है जो हमारों की खोपड़ी है एटलस पर उसका पूरा का पूरा वेट रहता है वीटी कल्चर किसे सम्मनित है तो अंगूर की खेती वीटी कल्चर के अंतरगत आती है गुलाब से इतर निकालने की विधी को किसने खोजा तो अस्मत बेगन ने गुलाब से इतर निकालने की विधी को खोजा था मचलियों के तेल में किसकी प्रचुर मातरम रहती है तो बिटामिन D और बिटामिन A दौनों ही रहते हैं किसी तत्व की कमी से फी की रोग होता है तो फी का रोग जो है फासपोरस की कमी से होता है पटाकों के फूटने के बाद चमकता हुआ लाल रंग पठाके में मौझूद किसके करण होता है तो एस्ट्रोसियम या आप बैरियम और इस्ट्रांसियम एस्ट्रोसियम यहां पर एस किसके कारण होता है तो इलेक्ट्रॉन के कारण प्रभा होता है नीत की बीमारी किस प्रोडो जोगा की कारण होती है तो ट्रिपेनो सोमा के कारण नीत की बीमारी मनुश्य में होती है किस रोग से पीडित को कार्बो हाइडरीट की अधिक मातरा लेने से मना करते हैं तो मदु कॉशन देखते हैं क्या पुश्य की यह रहा स्कीन पर तो मनुष्य की सरीर की सबसे छोटी ऊद्डी कौन सी है तो कान सरी की सबसे छोटी हप ज्य वाज dûकी है जूटा सोना एक QRIS इसको फूल्स गोल्ड या जूटा सोना कहते हैं सूरी से निरंतर उश्मावा प्रकास मिलने का करण क्या है तो सूरी के अंदर हाइड्रोजन का सलियन होते रहना नाब की सलियन जो है उसके करण सूरी के अंतर से अंदर से निरंतर उर्जावा प्रकास निकलता रहता है लोहे में निकलता है फलों के रसको सुरक्षित रखने के लिए किसका प्रयोग करते हैं तो sodium benzoid का प्रयोग करते हैं फलों के रसको सुरक्षित रखने के लिए insulin एक हार्मोन है जो इस्तरावित होता है तो लेगर हैंस की बीटा कोशिकाओं मैंसे इंसुलिन इस्त्रावित होता है सबसे अधिक तरंग दैर्द किसकी होती है तो लाल रंग के प्रकास की तरंग दैर्द सबसे अधिक होती है समस्थानिक परमाडवों में क्या समान होते हैं तो प्रोटोनों की संख्या जो हैं समस्थानिक परमाडवों में समान होते हैं क्वाशी और कर रोग किसकी कमी के करण होता है तो प्रोटीन की कमी के करण क्वाशी और कर बीमारी होती है मरास्मस रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है तो मास्पेश्या जो है मरास्मस रोग से शरीर की कोशिकाएं प्रभावित होती है प्रकास का तरंग सिद्दान किस ने दिया था तो हाईगेंस ने प्रकास का तरंग सिद्दान दिया था क्रायोजनिक एक विज्ञान है जो किसे समन्नित है तो निम्न तापी इंजनों से समन्नित है विज्ञान क्रायोजनिक की रेडियम किस से प्राप्त होता है तो पिच ब्लेंड धातू से रेडियम प्राप्त होता है मानुशरी की सबसे बड़ी अंतरिस्त्रावी गरंथी कौन सी है तो थाइराइड गरंथी मानुशरी की सबसे बड़ी अंतरिस्त्रावी गरंथी है दूद का दही में परिवर्तन कौन सी प्रक्रिया है तो दूद का दही में परिवर्तन रासानिक प्रक्रिया है रासानिक परिवर्तन में क्या होता है चीज़े एक बारागा चेंज हो गई तो दुबारा पहली अवस्थमनी आ सकती है लकडी का जलना तथा लोहे में जंग लगना किस प्रकार की प्रक्रिया है तो ये रासायनिक प्रक्रिया है एक धातू जिसे लोहे के साथ मिलाकर स्टेनलेंस इस्टील बनाते हैं तो कौन सी है तो क्रोमियम इस कौशन के लिए सही उत्र हो जाएगा मानों की आँख रेटीनापन निर्मित प्रदिवम कैसा होता है तो वास्तविक और उल्टा होता है सैलानी मीटर यंद्र का प्रियो किसके लिए करते हैं तो किसी घोल में लवन की मातरन निर्धारित करने के लिए सैलानी मीटर का प्रियो करते हैं प्लाश्टर ऑप पैरिस किस से बनाया जाता है, तो प्लाश्टर ऑप पैरिस में जिपसम रहता है, सबसे विशाल जीवित इस्तन पाई कौन है, तो नीली वेल सबसे विशाल जीवित इस्तन पाई है, जीविज्यान का पिता मह किसे कहते हैं, तो अरस्तु को जीविज्यान क पितामा कहते हैं प्रत्वी के भूपटल पर सरवादिक मातरा में क्या पाई जाती है तो प्रत्वी के भूपटल पर सरवादिक मातरा में ऑक्सिजन पाई जाती है हिर्दय रोगियों को अधिक मातरा में क्या नहीं लेना चाहिए तो फैट वसा हिर्दय रोगियों को अधिक मातरा में नहीं लेना चाहिए पित रसका उत्सरजन कहां से होता है तो यकरत से पित रसका उत्सरजन होता है गामा किरने कैसी किरने हैं तो उच उर्जा युक्त विद्धुत चुम की तरंगे होती हैं गामा किरने वैग्यानिक अलबर्ट आइंस्टाइन किसके लिए प्रसित थे तो प्रकास विद्धुत प्रभाव के लिए अलबर्ट आइंस्टाइन प्रसित थे हवा में किस गैस की मात्रा सरवादिक है तो नाइट्रोजन हवा में सरवादिक है कितने परसेंट है नाइट्रोजन हवा में कमेंट बॉक्स में कमेंट लगे जरू बताईगा सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है तो ब्रहस्पदी ग्रह के उपग्रह कितने हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट का कितने बताईएगा, चलो आप्शन देता हूँ, 79 या 82, अगले कौशन पर चलते हैं, Celsius से स्केल पर मानव शरी का सामाने तापमान कितना होता है, तो 37 दिग्री सेंटिग्रेट होता है, पर मानू नाभिक के अव्यब कौन कौन से है, तो पर मानू के नाभिक में प्रोटोन और न्यूट्रोन होते हैं, HIV द्वारा होने वाला रोग कौन सा है, तो AIDS HIV विशानू के द्वारा होने वाला रोग है, वैकलपिक उर्जा का सबसे बड़ा भंडार कौन सा है तो सौर उर्जा वैकलपिक उर्जा का सबसे बड़ा भंडार है जल की इस्थाई कठोरता का कारण क्या है तो केल्शम और मैगनीशम के क्लूराइड और सल्फेट जल की इस्थाई कठोरता का कारण है हाज से गैस किसे कहते हैं तो नाइट्रस ऑक्साइड को हाज से गैस कहते हैं डॉल्फिन किसमें वर्गी कृत किये गये हैं तो डॉल्फिन जो है इस्तन पाई जीव है इस्तन पाई वर्ग में वर्गी कृत किये गये हैं जीवन चक्र की द्रश्टी से पॉधे का सबसे महत्पुढंग क्या है तो जीवन चक्र की द्रश्टी से पुष्प जो है पॉधे का सबसे महत्पुढंग है सबसे लंबा जीवित ब्रक्ष कौन सा है तो सिकोवा सबसे लंबा जीवित ब्रक्ष है सर्वदाता वर्ग के रक्त का दाता कौन से ग्रुप का होता है तो O ग्रुप जो है सर्वदाता रक्त ग्रुप का होता है एस्प्रिन क्या है तो एंटी पायरिटिक है एस्प्रिन दूर दरश्टी निवारन के लिए किसका प्रयोग करते हैं तो उत्तल लेंस का प्रियुग करते हैं दूर रश्शी दोस को दूर करने के लिए फ्यूज का सिद्दान किस पर काम करता है तो फ्यूज जो है विद्धुध धारा के ऊश्मे प्रभाव पर जैसे ही current के द्वारा तापमान बढ़ने लगता है फ्यूज तूटने वाला होता है उतनी current जादा होता है फ्यूज गरम होकर गल जाता है जिससे फ्यूज तूटने के कारण electric current खराब होने से बच जाते हैं तो डॉक्टर हर गोविन खुराना जी ने प्रियोग साहला में सरपुथम DNA का संस्लेशन किया था स्टील की कठोरता प्रदान करने के लिए किसको क्या मिलाते हैं किसमें जादा मिलाते हैं तो अगर कठोर स्टील बनाना है तो क्रोमियम की मात्रा को बढ़ा दिया जाता है vitamin C का रासानिक नाम क्या है तो ascorbic acid vitamin C का रासानिक नाम है एक कार बैटरी में प्रियोक्त बिद्व अभगत कौन सा है तो एक कार की बैटरी में sulfuric अम्र का प्रियोग करते हैं किसकी कमी में, किसकी कमी से मदुमे हरोग होता है, तो शरीर में इंसुलिन की कमी से मदुमे हरोग होता है, खटे फलों में पाया जाने वाला कौन सा बिटामिन है, तो खटे फलों में बिटामिन C पाया जाता है, मनुष के शरीर में खून के सुधी करण की प्रक्रिया को क्या प्रयोग करते हैं वाहनों से निकलने वाली gas कौन सी है तो Carbon Mono Oxide CO वाहन से निकलने वाली विशली गैस है जो Hemoglovin में अगर पहुँशती है शरीर के रक्त में पहुँशती है तो दम घुटने से मृत्वी भी हो सकती है थोस कपूर से वास्प कपूर बनने की प्रक्रिया क्या कहलाती है तो उर्धुक पातन इस कॉशन के लिए सहीत्र हो जाएगा पढ़ने में काम आने वाली ग्लास लेंस में किस प्रकार का कांच होता है तो उसमें उत्तर लेंस होता है कौन सी पढ़ने में काम आने वाली ग्लास लेंस में कौन सा लेंस होता ह कौन सी धातू रोशनी के बल्ब में फिलामेंट के रूप में प्रियोग करते हैं तो टंगस्टन का प्रियोग करते हैं तंगस्टन का गल्लांग क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताईएगा रापू पता है तो निशेशन की क्रिया कहा होती है तो अंडवाहनी में न परिवर्तन होती है तीस प्रतिशत उश्मा की हानी होती है जल विद्धुत उर्जा का जब गतेज उर्जा में परिवर्तन करते हैं तो तीस प्रतिशत उश्मा की हानी होती है जब एक पत्थर को चांद की सतर से प्रतिवी पर ला जाता है तो इसका भार तो बदल जाएगा परंतु द्रविमान वही रहेगा मतलब अगर मानके चलिए आप इतना बड़ा पत्थर लाएंगे वहाँ पर चंद्रमा पर यह 6 कलोका होगा इतना ही बड़ा पत्थर प्रत्वी पर आके 36 कलोका हो जाएगा तो भार तो चेंज हो जाता है लेकिन द्रविमान जो है उतना ही रहेगा कच्चे फलों को क्रतन मूव से पकाने के लिए उसमें कौन सी चीज कौन सी गैस का प्रियोग करते हैं तो एथिलीन गैस का या एसे ट्लीन गैस का प्रियोग करते हैं कौन सा बिटामिन खून के जमने के लिए आवशक है तो बिटामिन के खून के जमने के लिए आव एस्पिरिन कहां से निकलती है तो एस्पिरिन जो है पेड़ से निकाली जाती है पेड़ से छाल से प्राप्त होती है एस्पिरिन उससे बनके एस्पिरिन बनाई जाती है हाइड्रोजन को जलाने से क्या मिलता है तो हाइड्रोजन अंगर जलेगा तो पानी मिलेगा चुहा मानने का जहर किस रासानिक पदार्थ से बनता है तो पुटेशियम साइनाइट से चुहों को मानने का जहर बनता है सबसे छोटा दिन कब होता है तो 23 दिसंबर को सबसे छोटा दिन होता है सूरग्रहन तब होता है जब तो सूरवा प्रत्वी के बीच में जब चंद्रमा आ जाता है तब सूरग्रहन होता है महासागरों में उची जल तरंगे किसके कारण उत्पन होती है तो चद्रमा के प्रत्वी के आकरशन के कारण महासागरों में उची तरंगे उत्पन होती है चुम्ब की सुई किस तरफ संकेत करती है तो हमेशा उत्तर दिशा की तरफ चुम्ब की सुई संकेत करती है लोलग की कालाओधी किस पर निर्भर करती है तो जो लोलग के पैंडलम की लंबाई होती है उसी के उपर लोलग की कालाओधी निर्भर करती है रक्तदाप का मापकी अंदर क्या है तो इस फिग्रो मेटर से रक्तदाप ब्लड प्रेशर को माथते हैं कौन दूद में दही बनाता है तो Lactobacillus bacteria जो है दूद से दही बनाता है चेचक क्रिटिकों को सरप्रतम किसने तयार किया तो Edward Jenner ने चेचक क्रिटिके को सबसे पहले तयार किया था आलू क्या है तो आलू एक रूपांतरी तना है निकोटिन किसमें पाय जाता है तो तमबाक के कौफ भी प्राप्त होती है प्रथम जीव की उत्पत्ति कहां मानी जाती है तो प्रथम जीव की उत्पत्ति जल में मानी जाती है लौ फ्लोटिंग का सिद्दान किस ने दिया तो आर्कमिडीस ने लौ फ्लोटिंग का सिद्दान दिया था सरप्रथम जीवानू का पता लि कीमो थरपी का प्रियोग करते हैं तो कैंसर के इलाज में कीमो थरपी का प्रियोग करते हैं रिकेट से एक बीमारी है किसे सम्दित है तो बच्चों में रिकेट्स होती है विटामिन डी की कमी से हड्डियों की कमी हड्डियों की सम्दित बीमारी है तो बच्चों में विटाम कोई और ये खुश ए्डवर्ड जेनन ने गी थी एंटी टॉक्छिन का इंजेट्शन किसकी रोग ठाम के लगाते हैं तो टिटनेस के रोग ठाम के लगाते हैं विडाल टैस्ट का प्रयोग किस की जांच के लिए होता है तो टाइ-फ़ाइट की जांच के इविडाल टेश किया जाता है क्वासी ओरकर या मरासमस बीमारी किसकी कमी से होती है तो प्रोटीन की कमी से क्वासी ओरकर या मरासमस बीमारी होती है मानो शरीर में किस संग में हड्डियों की संख्या सरवादिक होती है तो उंगलियों में हड्डियों की संख्या सरवादिक ह होती है किस माना अंग में सरवादिक कॉलिष्ट्रॉल उत्पन होता है तो यक्रत में सबसे ज़्यादा कॉलिष्ट्रॉल उत्पन होता है नेत्रदान में दाता की आंके कौन से भाग का प्रत्यार उपन करते हैं तो कौर्णिया का प्रत्यार उपन करते हैं घेंगा रोग किस सत्तफल है सत्ति फल है कमेंट बॉक्स में शयर तो कृया ज़रा तो ये 203 कौशन्स जो मैंने आपको हैंहीं बदाये थे कि आज मैं आपके लिए 203 कौशन मैंने कंप्रीक करा दिये कैसा लगा आपको session कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर हमें बताएं वीडियो की लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें वीडियो को जाज़ स्याधा शेयर करने के साथ साथ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा बहुत महनत लगती है साथ साथ टीम का भी आत्म विश्वास पड़ता है तो कमेंट जरूर करें, शेर करें, वीडियो को लाइक करें अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो इससे पहले वाले वीडियो को देखने के लिए डिस्क्रिप्षन बॉक्स में या All Exam Guide Group हमारे चैनल के होम पेज पर क्लिक करें, जो आप देख रहे होंगे, लोगो बना हुआ है उसके बगल में All Exam Guide Group पर क्लिक करें, आपके लिए हमने अपने चैनल पर कम से कम पच्चिस सौ प्लस वीडियो अप्लोड किया है यह सारे वीडियो अलग-अलग टॉपिक अलग-अलग सब्जेक्ट्स के हैं हमारे इस चैनल पर हम दिन बर में तीन वीडियो अप्लोड करते हैं एक सुबच शे बज़े एक सुबच बज़े और एक शाम को साथ बज़े परड़े का टाइम फिक्स है इस टाइम पर वीडियो अप्लोड होते ही है तो आप रोज इस टाइम पर आकर हमारे चैनल पर वीडियो देख सकते हैं परड़े हम आपके लिए 500 प्लस वीडियो से इन तीनो वीडियो के माध्यम से 500 प्लस प्लस प्रोवाइट कर देते हैं जैसे अभी 203 मैंने इस वीडियो में दे दिये सुबच वाले कॉशन वीडियो में मैंने लगबग लगबग आपके लिए 180 कॉशन दिये थे और इससे पहले वाले अल्ली मॉनिंग वाले वीडियो में मैंने करेंट अफियस में आपके लिए लगबग लगबग 190 200 कॉशन लगबग 100 200 कॉशन करेंट अफियस में दिये थे तो आज तो 500 से जादा ही हो गए तो आप जरूर वीडियो देखेगा जो भी आपका experience है जो भी आपका suggestion है अमें comment करके बताईए अगर आप हमसे live पढ़ना चाते हैं तो रोज class live भी होती है हमारे channel All Exam Guide Guru 2.0 channel का नाम All Exam Guide Guru 2.0 तो आपको अगर इस channel पर live class पढ़नी है तो आप हमें comment box में comment करें हम आपके comment पर link share कर देंगे live class की link पर आप click करते हुए channel subscribe करते हुए हमसे live class में जुड़ सकते हैं तो ज़रूर comment करिएगा हम आपके comment का reply ज़रूर करेंगे मिलते हैं next part में आपको ये video कैसा लगा comment box में comment करके ज़रूर बताईएगा बहुत बहुत धनिवाद दोस्तों thank you so much